इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Topcos Cream का उपयोग रिंगवॉर्म सहित त्वचा और नाखूनों के फंगल संक्रमण की एक विस्तृत श्रृंखला के इलाज के लिए किया जाता है। यह इन्फेक्शन पैदा वाले कवक को बढ़ने से रोकता है। Topcos Cream केवल बाहरी अंगों के लिए है। इसका इस्तेमाल डॉक्टर द्वारा सुझाई गई खुराक और अवधि अनुसार ही किया जाना चाहिए। इस दवा को लगाने से पहले प्रभावित हिस्सा साफ और सूखा होना चाहिए। दवा लगाने से पहले और बाद अपने हाथों को अच्छी तरह धोना चाहिए। जब तक आप कोर्स पूरा न कर लें तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें, चाहे आप बेहतर महसूस कर रहे हों। यदि आप इस दवा का इस्तेमाल बहुत जल्दी बंद कर देते हैं तो कवक बढ़ सकते हैं और इन्फेक्शन दोबारा हो सकता है या बदतर हो सकता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में जलन, खुजली और लाली और त्वचा पर पपड़ी बनना जैसी इस्तेमाल वाली जगह पर रिएक्शन शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। दवा को आंख, नाक या मुंह के सीधे संपर्क में लाने से बचें। अगर गलती से संपर्क में आ जाता है तो तुरंत पर्याप्त पानी से धो लें। अगर इलाज के चार सप्ताह बाद भी लक्षणों में सुधार आना शुरू नहीं होता है तो आपको अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। आपके द्वारा मुंह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित नहीं करती हैं, लेकिन अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। इसके अलावा यदि आपने पहले भी इसी तरह की दवा का इस्तेमाल किया है और आपको एलर्जिक रिएक्शन हुआ है तो अपने डॉक्टर को बताएं। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इसका करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।